हलो एस्पिरेंट्स, आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे कुमार गुप्त के बारे में टाइम पिरिट की बात करें तो 415 से 455 एडी तक का इनका टाइम पिरिट था ये चंद्र गुप्त टू के बेटे थे, उनके सकसेसर थे इनका जो शासनकाल है किसका? कुमार गुप्त का जो शासनकाल है वो माना जाता है as the general peace and prosperity period मतलब एक बहुत ही शांती वाला और धन धन्ने वाला इनका शासनकाल था नौ ये एक और चीज़ के लिए famous हैं और वो क्या है? तो देखें पूरी वीडियो अगर आप इन डेटेल देखना चाहते हैं description box में लिंक दिया है वहाँ जाकर देख सकते हैं प्रस मेरे चैनल पे आपको history, polity, geography, economics, current affairs हर एक subject के handwritten notes मिल जाएंगे तो पढ़ने के लिए मेरे चैनल को अभी subscribe करें और bell icon को भी जरूर प्रस करें